Hello everyone, welcome to my YouTube channel Mahikanti teaching. आज हम class 6 math का चैप्टर नंबर फर्स्ट नोइंग और नंबर का एक्सरसाइज 1.2 करेंगे। 1.2 का Question number 7 करेंगे जो पेज नंबर 17 पर है। Question number 7 है, a merchant had rupees 78,592 with her. She placed an order for purchasing 40 radio set at rupees 1200 each. How much money will remain with her after the purchase? एक मर्चेंट के पास कितने कितने रुपए थे? 78,592। और she, she placed an order for purchasing 40 radio set. 40 radio set खरीदा 1200 में ईच, मतलब एक का प्राइस 1200 था। How much money will remain with her after the purchase? कितने पैसे बचे रे, 40 रेडियो सेट खरीदने के बाद। ओके, जब 1200 का एक रेडियो था तो 40 रेडियो सेट कितने के पड़े होंगे? इसके लिए हमें क्या करना है, इसके लिए हम मल्टीप्लाई करेंगे। जैसे हम एक एग्जांपल से समझते हैं। एक पेंसिल, एक पेंसिल हमने 20 रुपए के लिए, अब 50 पेंसिल, 50 पेंसिल कितने की आएगी? तो इसके लिए हम क्या करेंगे, 50 इंटू ट्वेंटी, तो कितना आ जाएगा, 1000। तो 50 पेंसिल 1000 रुपीज़ की होगी। इसी तरीके से हमें 40 रेडियो का पता करने के लिए मल्टीप्लाई करेंगे। Okay, total amount merchant had कितना था उसके पास, टोटल अमाउंट मर्चेंट हैड कितना था उसके पास, total 78592। ओके, 78,592। ठीक है, अब क्या है, number of radio set, number of, number of radio Number of radio set, number of radio set to be purchased कितने का, अ, 40, ठीक है। और cost of one radio set का कितना था, 12। Cost of one radio set कितने का था, 1200, ठीक है। How much money will remain with her, तो cost of 40 radio set का निकाल लेते हैं हम। Cost of 40 radio set कितने का, हम क्या करेंगे यहाँ पे 1200 को 40 से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। ट्वेल्व फोर जा, और हम ज़ीरो को ऐसे काउंट कर लेंगे, ठीक है। ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट, तो थ्री ज़ीरो हमारे पास यहाँ आ जाएगा, तो हमारे पास क्या आएगा 48,000, ठीक है। अब हमें क्या बताना है कि कितना रिमेन बचा है, कितना मनी बचा हुआ है हमें बताना है आगे। तो money will remain with her, money will remain, money will remain after the purchase. क्या करेंगे हम यहाँ पर, हमारे पास कि-, कितना टोटल था उसके पास 78,592 और, अ, टोटल 40 रेडियो कितने के आए थे, 48,000। तो हमें अगर बताना है कितना मनी बचा है तो हम क्या करेंगे इसके लिए माइनस कर देंगे, किसमें से, टोटल अमाउंट से माइनस। ओके, हम यहाँ माइनस कर लेते हैं। यहाँ पे किसमें से करना है हमें, 78592 से हमें क्या करना है, 848, ठीक है। माइनस करते हैं, 9 5 7 में से 4 गए 3, तो हमारे पास कितना आया 3 4 5 9 2, इतने मनी उसके पास रिमेन बचे हुए थे, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है question number 8, a student multiply 7236 by 65 instead of the multiplying by 56। कितने से करना था और मतलब करना कितने से था, 56 से, और कर किससे दिया, 65 से multiply. By how much was his answer greater than the correct answer.
अब हमें क्या करना है, इसका हमें सही डिजिट से मल्टीप्लाई करके इसका आंसर बताना है और कितना ज़्यादा गलत आंसर से ज़्यादा बड़ा है, जो करेक्ट आंसर है कितना ज़्यादा है, ठीक है। हम एक इसको हम एक एग्जांपल समझते हैं। जैसे अगर मैंने, मुझे करना था फिफ्टीन को फाइव से मल्टीप्लाई, लेकिन पहले मैंने क्या कर दिया, थ्री से कर दिया, ठीक है। तो कितना आएगा, फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव, और मुझे करना किससे था, फाइव से करना था, ठीक है। अब दोनों में कितना डिफरेंस है हमें वो देखने के लिए कितना ज़्यादा आया, मतलब कि इसको माइनस करके देखते हैं, सेवेंटी फाइव को फोर्टी फाइव से, ठीक है। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ठीक है। तो हमें इस तरीके से ये वाला क्वेश्चन करना है। पहले हम रॉन्ग निकालते हैं, ठीक है। क्या था, सेवन टू थ्री सिक्स, हमने किससे किया था, सिक्सटी फाइव से, ये हमारा गलत था। सिक्स सिक्स द थर्टी सिक्स, थ्री ऊपर हमने कैरी कर लिया, टू ऊपर फोर्टीन, फोर्टी थ्री, अब इसको हम प्लस करते हैं, फोर्टीन आएगा, एट सिक्स ऊपर वन, तो वन टू थ्री सिक्स और फोर टेन, वन सेवन फोर, ठीक है। तो हमारे पास कितना आया, four seven zero three four zero, ये हमारा रॉन्ग है। अब हम करेक्ट करते हैं, करेक्ट आंसर करते हैं पहले हम। तो हमारे पास सेवन टू थ्री सिक्स किससे करना था, फिफ्टी सिक्स से करना था, ठीक है। Six six thirty six, eighteen, twenty one, fourteen, forty three, thirty, eighteen, eleven, thirty six, इसको हम प्लस करते हैं, one, twelve, five, ten, four. तो हमारे पास क्या आ गया, four zero five two one six. तो ये हमारे पास करेक्ट है। अब हमें क्या बताना है, इसमें डिफरेंस बताना है, तो हम इसको देखते हैं, माइनस करना है हमें आगे, तो हम क्या करेंगे, फोर सेवन Four seven zero three four, फिर हमारे पास क्या आएगा? Four zero five two one six, four two one five six. क्या आ गया हमारे पास? Six five one four two, ये हमारा क्या है? आंसर है, ठीक है। Question number nine, to stitch a shirt two metre fifteen centimetre cloth is needed out of forty metre cloth. Forty metre का क्लोथ है जिसमें से हमें टू मीटर फिफ्टीन सेंटीमीटर का शर्ट बनाना है। How many shirt can be stitch and how much cloth will remain, कि कितने शर्ट बन सकते हैं उसमें से कितना कपड़ा बचेगा, ठीक है। हम करते हैं cloth, how many shirt cloth required, required for one shirt, कितना था? Two metre fifteen centimetre, two metre fifteen centimetre, metre centimetre, या तो हम इसको मीटर में चेंज करें या तो हम इसको सेंटीमीटर में चेंज करें। कवर डाटा इन सेंटीमीटर, तो हमें क्या करना है? सेंटीमीटर में चेंज करना है, हमें हिंट में दिए हुए हैं। तो हम क्या करेंगे, वन मीटर हंड्रेड सेंटीमीटर होता है, टू मीटर को हमें सेंटीमीटर में चेंज करना है तो टू इंटू हंड्रेड मतलब टू हंड्रेड सेंटीमीटर हो गया। तो हमारे पास कैसे आएगा, two hundred centimetre plus fifteen centimetre, तो हमारे पास टोटल कितना आ गया, प्लस करके सेंटीमीटर, ठीक। नेक्स्ट है क्लोथ भी है, हमारे पास कितने क्लोथ हैं, तो क्लोथ वी हैव कितना है, फोर्टी, फोर्टी मीटर, क्या है फोर्टी मीटर, फोर्टी मीटर है तो मतलब अगर हमारे पास में पता है वन मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर है तो फोर्टी मीटर में forty into hundred, forty into hundred, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, फोर थाउजेंड सेंटीमीटर।
अब क्या है हमारे पास? फोर थाउजेंड सेंटीमीटर। इसको हम क्या करेंगे? डिवाइड करेंगे, ठीक है। डिवाइड हम करते हैं यहाँ पे, एक रफ का आइडिया लेते हैं, वन, पहले टू से देखते हैं, फोर फिफ्टी बड़ा है तो हमारा वन पे जाएगा, टेन में से फाइव या फाइव एट वन, हमने यहाँ से ज़ीरो कैरी किया तो इसको हम देखते हैं सेवन पे एक बार ट्राई करते हैं, सेवन एट पे देखते हैं, अब इसको हम एट पे ट्राई करते हैं, नाइन पे अगर हम ट्राई करेंगे तो नाइन पे इससे बड़ा आ जाएगा, तो हमारे पास एट पे one seven two zero zero three one, तो हमारे पास क्या है, कितना क्लोथ बचा है रिमेनिंग, वन थर्टी सेंटीमीटर, ठीक है। और कितना बना है हमारे पास, एटीन शर्ट बन गई है, ठीक है। तो हमारे पास है, यहाँ करते हैं cloth remain remaining I N I N G remaining, तो कितना हमारे पास है, वन थर्टी सेंटीमीटर, सेंटीमीटर मतलब वन मीटर थर्टी सेंटीमीटर, तो क्या हो गया वन थर्टी सेंटीमीटर, ठीक है। ये हमारा आंसर है, ओके।